भारत में क्रिकेट की सुरुआत कब हुई थी? इसका सही जवाब है भारत में क्रिकेट की सुरुआत अठाणी सदी में हुई थी सल्मान खान का घर भारत के किस राज में है? इसका सही जवाब है सल्मान खान का घर भारत के महाराश्ट राज में है भारत में बुलू सीटी के नाम से किस सहर को जाना जाता है? दोस्तों अगर इसका जवाब आपको पहले से मालू है तो क्रॉमेट बॉक्स में क्रॉमेट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है जोधपूर को बुलू सीटी के नाम से जाना जाता है भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? इसका सही जवाब है भारत का सबसे लंबा बांध हीरा पूंड बांध है हमारे भारत देश का राष्ट्रिय पेर कोन सा है? इसका सही जवाब है भारत देश का राष्ट्रिय पेर बरगत पेर है दुनिया का सबसे बुद्धिमान देश किसे माना जाता है दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है दुनिया का सबसे बुद्धिमान देश होंग कॉम को माना जाता है किस धातु का पड़ियोग मानव दुवारा सबसे पहले किया गया दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है तामबा का परियोग मानव दुवारा सबसे पहले किया गया शरीर के सभी कारियों का नियंत्रन कौन सा अंग करता है इसका सही जवाब है शरीर के सभी कारियों का नियंत्रन दिमाग करता है भारत की सबसे अधिक दूद देने वाली गाय कौन सी है दोस्तों अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का टाइम दिया जाता है भारत की सबसे अधिक दूद देने वाली गाय साही वाल है समूसी का विसकार कब हुआ था? इसका सही जवाब है समूसे का अविसकार 11 सली में हुआ था भारत का सबसे बड़ा वसुओं का मेला कहां लगता है? दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेश्टिंग सासा वाल है जिसका जवाब अगर आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में हमें कॉमेंट करें जिसके लिए आपको 5 सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है भारत का सबसे बड़ा पसुओं का मेला विहार में लगता है दूद किसके कारण खटी होती है? दोस्तों ये बहुत ही महदपुर्ण सवाल है अगर इसका जवाब आपको मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें बताए जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है बैक्टेरिया के कारण दूद खटी होती है एक मिसाइज कितने रुपे की होती है? का सही जवाब है एक मिसाइज का खीमत 14,000 डॉलर है कुर्पुरे चीफ्स के पैकेट में कौन से गैस भड़ी जाती है? दोश्ते ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सवाल है जिसका जवाब अगर आपको मालूम है तो हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसका सही जवाब है कुर्पुरे चीफ्स के पैकेट में नाइट्रोजन गैस भड़ी जाती है किस जानवार का दूद पीने के बाद इंसान मड़ भी सकता है? इसका सही जवाब है सेड़नी का दूद पीने के बाद इंसान मड़ सकता है भारत का सबसे ताकतवर राज ये कौन सा है? भारत का सबसे ताकतवर राज महाराश्ट्रे है निल आर्म स्ट्रांग ने चांद पर जब कदम रखा तो कितना टाइम हो रहा था? इसका सही जवाब है निल आर्म स्ट्रांग ने चांद पर जब कदम रखा तो 1 बच कर 17 एम हो रहा था भारत का सबसे स्वक्ष सहर कौन सा घुसित हुआ है? दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है भारत का सबसे स्वक्ष सहर जैपूर गूसित हुआ है ऐसा कौन सा पेर है जिस पर हम चड़ नहीं सकते हैं केले के पेर पर हम चड़ नहीं सकते हैं चावलों का देश किस देश को कहा जाता है दोस्तों ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा सवाल है अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं जिसके लिए आपको पांच सेकेंड का टाइम दिया जाता है इसका सही जवाब है चावलों का देश थाइलेंड देश को कहा जाता है किस देश में सिक्रेट पीने पर फांसी की सजादी जाती है तो ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग सवाल है अगर आपको इसका जवाब मालूम है तो हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताएं इसका सही जवाब है कनाडा देश में शिक्रेक पिने पर फांसी की सजा दी जाती है सबसे पहले नोट बंदी किस देश में हुआ था इसका सही जवाब है धना देश में सबसे पहले नोट बंदी हुआ था मनुस की खुपड़ी में कितनी अस्थियां होती है यह बहुत ही इंटरेस्टिन सवाल है दोस्तों अगर इसका जवाब आपको पहले से मालूम है तो कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताए इसका सही जवाब है मनुस की खुपड़ी में आठ हस्थियां होती है हुआ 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 है